भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ऑप्टस स्टेडियम में खेले जा रहे बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के पहले टेस्ट में भारत ने ऐतिहासिक जीत दर्ज की। भारत ने मेजबान ऑस्ट्रेलिया को धूल चटाते हुए दो सौ पंचानवे रनों से शानदार जीत दर्ज की। ऑस्ट्रेलिया की पर्थ के ऑप्टस स्टेडियम में यह पहली हार है। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने यहां खेले गए सभी टेस्ट मैचों में जीत दर्ज की थी, लेकिन भारत के सामने उनकी एक न चली। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पहले मैच में भारत ने पहली पारी में डेढ़ सौ रन बनाए। ऑस्ट्रेलिया की टीम एक सौ चार पर ढेर हो गई। इसके बाद भारत ने अपनी दूसरी पारी चार सौ अठहत्तर रनों पर घोषित कर दी। ऑस्ट्रेलिया को जीत के लिए पाँच सौ चौंतीस रनों का लक्ष्य मिला, जिसका पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया की पूरी टीम दूसरी पारी में दो सौ अड़तीस रनों पर आउट हो गई और दो सौ पंचानवे रनों से मुकाबला हार गई। भारत के लिए यशस्वी जायसवाल ने एक सौ इकसठ और विराट कोहली ने सौ रन बनाए। वहीं जसप्रीत बुमराह ने पहली पारी में पांच और दूसरी पारी में तीन विकेट हासिल किए। बुमराह ने कप्तानी भी बेहतरीन की और गेंदबाजी में भी दिखाया कि कैसे लीड किया जाता है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को उसके घर में दो सौ पंचानवे रनों से धूल चटा दी। इस जीत के साथ ही भारत ने पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में एक शून्य की बढ़त हासिल कर ली है। पर्थ टेस्ट में पहली पारी में शानदार गेंदबाजी करने के बाद दूसरी पारी में भी भारतीय गेंदबाजों ने निराश नहीं किया। उन्होंने दूसरी पारी में ऑस्ट्रेलिया के छह खिलाड़ियों को दहाई का भी आंकड़ा पार नहीं करने दिया। दूसरी पारी में ट्रेविस हेड नवासी ऑस्ट्रेलिया के टॉप स्कोरर रहे। वहीं भारत की ओर से कप्तान जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज ने तीन तीन विकेट झटके। बुमराह ने पर्थ टेस्ट में कुल मिलाकर आठ विकेट अपने नाम किए। नियमित कप्तान रोहित शर्मा नहीं थे। उनकी गैर मौजूदगी में तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह की अगुवाई वाली भारतीय क्रिकेट टीम ने पर्थ में इतिहास रचा। भारत ने मेजबानों को चौंकाते हुए दो सौ पंचानवे रनों से बड़ी जीत दर्ज की। भारतीय टीम खेल के हर विभाग में ऑस्ट्रेलिया पर इक्कीस साबित हुई और चार दिन में ही ऑस्ट्रेलिया के अभेद किले पर अपना परचम बुलंद कर दिया। इस जीत के साथ ही भारत ने कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए। चलिए आपको बताते हैं। पर्थ टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया को दो सौ पंचानवे रनों से हराकर भारत ने ऑस्ट्रेलिया में अपनी सबसे बड़ी जीत दर्ज की। इससे पहले भारत को ऑस्ट्रेलिया में सबसे बड़ी जीत तीस दिसंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को मेलबर्न में मिली थी, जब उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को दो सौ बाईस रनों से हराया था। एक और बड़ी जीत छब्बीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को मेलबर्न में ही मिली थी, जहां भारत ने एक सौ सैंतीस रनों से जीत दर्ज की थी। पर्थ टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया को हराकर भारत ने टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपनी दूसरी सबसे बड़ी जीत दर्ज की। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रनों के लिहाज से सबसे बड़ी जीत भारत को दो हज़ार आठ में मोहाली में मिली थी, जहां भारत ने ऑस्ट्रेलिया को तीन सौ बीस रनों से हराया था। एक और बड़ी जीत उन्नीस सौ सतहत्तर में मेलबर्न में मिली थी, जहां भारत ने दो सौ बाईस रनों से जीत दर्ज की थी। पर्थ टेस्ट में भारत से मिली यह बड़ी हार ऑस्ट्रेलिया की अपने घर में टेस्ट क्रिकेट में रनों के आधार पर मिली छठी सबसे बड़ी हार है। भारत को न्यूजीलैंड के हाथों तीन मैचों की घरेलू टेस्ट सीरीज में हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद इंडियन टीम दूसरे स्थान पर आ गई थी। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की बात मैं कर रहा हूं, जबकि ऑस्ट्रेलिया की टीम नंबर वन पर बनी हुई थी। लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने पर्थ के ऑप्टस स्टेडियम में खेला गया पहला टेस्ट मैच हारने के बाद अब दूसरे नंबर पर वो खिसक गई है और पहला स्थान भारत ने हासिल कर लिया है। इस समय भारतीय क्रिकेट टीम पंद्रह मैचों में नौ जीत, पांच हार और एक ड्रॉ के साथ कुल एक सौ दस पॉइंट्स के साथ है। टीम इंडिया का विनिंग परसेंटेज इकसठ दशमलव एक एक का है, जिसके चलते भारतीय टीम ने नंबर वन पर कब्जा कर लिया है। तो वहीं ऑस्ट्रेलिया की टीम तेरह मैचों में आठ जीत, चार हार और एक ड्रॉ के साथ नब्बे पॉइंट्स हासिल की है और इस समय कंगारुओं का विनिंग परसेंटेज संतावन दशमलव छह नौ का है, जिसके चलते वो दूसरे नंबर पर है। श्रीलंका साठ पॉइंट्स और पी सी टी यानी विनिंग परसेंटेज पचपन दशमलव पाँच छह के साथ तीसरे, तो वहीं न्यूजीलैंड बहत्तर पॉइंट्स और विनिंग परसेंटेज चौवन दशमलव पाँच पाँच के साथ चौथे स्थान पर है। पांचवें नंबर पर साउथ अफ्रीका है और इंग्लैंड छठे और पाकिस्तान सातवें नंबर पर है। तो भारतीय टीम ने वापस से नंबर वन की कुर्सी हासिल कर ली है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में और ऑस्ट्रेलिया को दो सौ पंचानवे रनों से हराकर Perth में इतिहास रच दिया है। कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज कर लिए हैं। तो अब देखना होगा कि दूसरे टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम कैसे बाउंस बैक करती है या फिर भारतीय टीम डोमिनेंट रहेगी, ये भी देखना बड़ा दिलचस्प रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहें darsh news.